परिचय।
हे आरती, क्या तुम इस प्रश्न को हल करने में मेरी सहायता कर सकती हो? हाँ, ज़रूर। मुझे बताओ कि क्या प्रश्न है? मुझे इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ओह, ये तो बहुत आसान है। हम क्षेत्रफल की गणना हीरोन के सूत्र से कर सकते हैं। हीरोन का सूत्र वो क्या है? हाँ, हीरोन का सूत्र। जब त्रिभुज की ऊंचाई न दी गई हो तो इस सूत्र का प्रयोग हम त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए करते हैं। आओ इस अध्याय में हीरोन के सूत्र के बारे में विस्तार से चर्चा करें।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। हीरोन के सूत्र को परिभाषित करना। हीरोन के सूत्र के लिए सूत्र लिखना। हीरोन के सूत्र के प्रयोग से त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना। हीरोन के सूत्र के प्रयोग से चतुर्भुजों का क्षेत्रफल ज्ञात करना। परिभाषा। हीरोन के सूत्र का नामकरण 10 ईसा पूर्व से 75 ईसा पूर्व के बीच हुए ग्रीक अभियंता और गणितज्ञ अलेक्जेंड्रिया के हीरोन के नाम पर हुआ था। हम इस सूत्र का प्रयोग त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई का प्रयोग करते हुए त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कर सकते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए दिए गए हीरोन के सूत्र को हीरो का सूत्र भी कहा जाता है। सूत्र। हमें क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए आधार और ऊंचाई के प्रयोग से क्षेत्रफल ज्ञात करने वाले सूत्र पर विश्वास करने की आवश्यकता नहीं है। यह आकृति सामान्य सूत्र को व्यक्त करती है, जिसमें S त्रिभुज का अर्ध परिमाप है। हमें सिर्फ़ दो चरणों की प्रक्रिया का प्रयोग करना है। चरण एक, S बराबर A जमा B जमा C बटे दो का प्रयोग करके S यानी त्रिभुज के परिमाप का आधा उसकी गणना करना। और चरण दो, उसके पश्चात a बराबर वर्गमूल s गुणा s घटा a गुणा s घटा b गुणा s घटा c का प्रयोग करके क्षेत्रफल ज्ञात करना, जहाँ a, b और c त्रिभुज की भुजाएँ हैं।
उदाहरण। आइए अब कुछ हल उदाहरणों को देखें। यदि ए बी बराबर तीन बी सी बराबर दो सी ए बराबर चार भुजाएँ हों तो हीरोन के सूत्र से त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल। हम चरणबद्ध रूप से क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। चरण एक। अर्ध परिमाप की गणना कीजिए, जो कि S बराबर A जमा B जमा C बटे दो के बराबर है। भुजाओं का मान रखने पर हमें तीन जमा दो जमा चार बटे दो प्राप्त होता है। इसको हल करने से हमें S बराबर चार दशमलव पाँच प्राप्त होता है। चरण दो। S का मान a बराबर वर्गमूल s गुणा s घटा a गुणा s घटा b गुणा s घटा c सूत्र में रखने पर हमें a बराबर वर्गमूल आठ दशमलव चार तीन सात पाँच, जो कि लगभग बराबर है दो दशमलव नौ के प्राप्त होता है। एक त्रिभुज दिया हुआ है, जिसका क्षेत्रफल आठ दशमलव नौ चार वर्ग इकाई है। परिमाप सोलह और भुजाओं की लंबाई ए बी बराबर तीन और सी ए बराबर सात है तो भुजा बी सी की लंबाई कितनी होगी? हल, चरण एक। अर्ध परिमाप S की गणना कीजिए। S बराबर परिमाप बटे दो। यहाँ परिमाप सोलह दिया है, इसलिए ये S बराबर है सोलह बटे दो यानी आठ के। चरण दो। ज्ञात मानक मान को इस सूत्र में रखिए। क्योंकि BC का मान अज्ञात है, इसलिए मान लीजिए कि भुजा BC की लंबाई x है। अतः मान रखने पर हमें निम्न समीकरण प्राप्त होगा। अब दोनों पक्षों का वर्ग करके x के लिए हल करिए। समीकरण को हल करने पर हमें x लगभग छह दशमलव शून्य प्राप्त होगा। चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने में हीरोन के सूत्र का अनुप्रयोग। यदि उनकी सभी भुजाओं की माप दी हुई हो तो हीरोन के सूत्र का प्रयोग चतुर्भुजों का क्षेत्रफल ज्ञात करने में भी किया जाता है।
इसके लिए हम चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में विभाजित करते हैं और फिर इसका क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। आइए कुछ उदाहरण देखें। यदि उन दोनों त्रिभुजों में से एक त्रिभुज समकोण त्रिभुज है तो पाइथागोरस के नियम के प्रयोग से उसका विकर्ण ज्ञात किया जा सकता है। आइए कुछ उदाहरण देखें। चतुर्भुज ABCD का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जिसमें AB बराबर सात सेंटीमीटर, BC बराबर छह सेंटीमीटर, CD बराबर बारह सेंटीमीटर, DA बराबर पंद्रह सेंटीमीटर और AC बराबर नौ सेंटीमीटर है। इस चतुर्भुज को देखो। इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हम इसे दो भागों में विभाजित करते हैं। आइए अब एक एक कर इन त्रिभुजों का क्षेत्रफल ज्ञात करें। त्रिभुज ABC के लिए S बराबर A जमा B जमा C बटे दो बराबर छह जमा सात जमा नौ बटे दो बराबर बाईस बटे दो बराबर ग्यारह सेंटीमीटर। अब हीरोन के सूत्र से, जो कि क्षेत्रफल बराबर वर्गमूल S गुणा S घटा A गुणा S घटा B गुणा S घटा C है। सूत्र में मान रखकर गणना करने पर हमें त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल बीस दशमलव नौ आठ वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त होता है। अब त्रिभुज ACD के लिए भी उपरोक्त सूत्र अपनाते हुए पहले तो हम 18 सेंटीमीटर प्राप्त करेंगे और फिर सूत्र में मान रखकर गणना करके त्रिभुज ACD का क्षेत्रफल चौवन वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त करेंगे। अतः चतुर्भुज ABCD का क्षेत्रफल बराबर होगा त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल जमा त्रिभुज ACD के क्षेत्रफल के, अर्थात बीस दशमलव नौ आठ जमा चौवन। इसलिए चतुर्भुज ABCD का क्षेत्रफल हुआ चौहत्तर दशमलव नौ आठ वर्ग सेंटीमीटर। क्या आप जानते हैं? हीरोन का जन्म संभवतः 10 एडी मिस्र में अलेक्जेंड्रिया नामक स्थान पर हुआ था। उन्होंने अनुप्रायोगिक गणित पर कार्य किया। उनका ज्यामितीय कार्य मुख्यतः क्षेत्रमिति की समस्याओं से संबंधित था। ये कार्य तीन पुस्तकों में लिखा गया है।
इसी पुस्तक में हीरोन ने त्रिभुज की तीनों भुजाओं के पदों में उसके क्षेत्रफल का प्रसिद्ध सूत्र प्रतिपादित किया है। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। हीरोन के सूत्र द्वारा एक त्रिभुज के क्षेत्रफल, जिसकी भुजाएँ ए, बी और सी हों, उसकी गणना इस प्रकार की जाती है। हीरोन के सूत्र का प्रयोग किसी अनियमित चतुर्भुज के क्षेत्रफल की गणना में किया जा सकता है, यदि उसकी सभी भुजाएँ दी हुई हों। इसके लिए हम चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में परिवर्तित करते हैं और फिर हीरोन के सूत्र का प्रयोग करते हैं।